गिन्नी कुछ भी पता नहीं चल रहा है कि आखेर घर में चोरी कौन कर रहा है मम्मे आप अपने मैजिक से देख लो ना कि कौन है कहां पर बैठा है मैंने कही बार देखा है गिन्नी एक गुफा है जिसमें चोर छुपकर बैठा हुआ है पर वो है कौन गुफा में इतना अंधीरा है कि कोई चेहरा दिखाई ही नहीं देता ओ, फिर दो कुछ नहीं हो सकता पर गिन्नी ऐसा कब तक चलेगा? अच्छा, अब तुम सो जाओ, रात काफी हो गई है, मैं ही कुछ देखती हूँ मम्मी को बहुत चिंदा हो रही है, ये चोर कौन हो सकता है? लगता है चोर के पास भी लाइट नहीं है, जिसकी वजा से वो अंधेरे में ही रहता है अब लाइट बंद हो गई है ना, आप चोर आया है कौन है? कौन है? तब लगता है भाब गया कौन कारने डेता है तब लगता है अब मेरी ममी नाहि चूम तब मेरी बात्मारूण All teenager बहार आओ, मैं तुम्हें तुछ भी नहीं कहूंगी वाँ, तुम तो माजिक भी जानती है इसलिए तो तुम से कह रही हूँ के मुझसे पंगा मत लो सायद से तुम यह बूल रही हो कि तुमारी मम्मे ने बोला था कि तुम किसी को अपने माजिक से नकसान नहीं पाजा सकती अगर ऐसा किया, तुमारी माजिक पावर चली जाएगी मैं तुम पर मैजिक का ना सही पर अपने हाथों का तो इस्तेमाल कर सकती हूँ ना देखे हैं, तुम कहां तक मेरे पिछे आ दिया तो वही है वो कुफा का रास्ता जिसमें ये चोर रहता है इसे क्या लगता है मैं इससे बड़ी हूँ तो अंदर नहीं आपाल दी इस चोर को तो मैं देख लूगी ओ तो वहाई कच्छा क्या है इसमें हमारे खर का सारा समान तुम तुम मेरे घर का सागल जैसे तुम मेरे घर आदे चोरी करने चच्चाप इस बॉक्स में आजाओ और मेरे साथ हमारे घर से दूर चंगल में चलो आज तो तुमें कोई नहीं बजा सकता अब कुछ तोड़ तुमारे घर में भी हाजाओ यह तो चीपेंगा तुम जो कर रहे थे उसकी सजा यही है आपने बिल्कुल सही कहा ममी मुझे मुझे माफ कर दो मैं अगे से बिल्कुल तंग नहीं करूँ आपको मुझे चार दो नहीं बिल्कुल नहीं तुम हमें न सही किसी और को तंग कर सकते हो तुम्हारे रहने की जगा यह नहीं है जंगल है तुम्हें वही जाना होगा हेलो, मैं हूँ किन्नी अगर आपको यह कहानी पसंद आई तो हमारे चानल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और हर रोज देखिया ऐसी ही अच्छी अच्छी कहानिया